वेलकम फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए, बहुत ही उम्दा वीडियो बनाएंगे और बहुत ही अच्छा जो अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चल रही है, बहुत ही कम पैसे में इतना अच्छा पीसी आपको मिल जाएगा कि जो आपको पूरे यूट्यूब पे ढूंढने से नहीं मिल पाएगा। और आप जो है अपना पैसा जो है लगाओगे, लेकिन आपको उतना मज़ा जो है आने वाला नहीं है जितना इन पार्ट्स के साथ आपको जो है वैल्यू ऑफ मनी आपको मिल जाएगी। देखिए, यहाँ पे जो प्रोसेसर इस्तेमाल करेंगे I five eleven generation motherboard आपका जो है रहेगा एक एम एस आई की तरफ से, और सोलह जी बी की रैम लगाएंगे, एक जो है डब्ल्यू डी की हम पाँच सौ जी बी की एम डॉट टू बहुत ही अच्छी स्पीड की लगाएंगे, और एक हार्ड ड्राइव लगाएंगे वन टी बी की, एक पावर सप्लाई रहेगी हमारी छः सौ वाट की, और एक आर जी बी कैबिनेट रहेगी बहुत ही बढ़िया, और एक Monitor रहेगा हमारा गेमिंग वाला इस्तेमाल करने के लिए चौबीस इंच का आई पी एस डिस्प्ले का। तो इन सभी पार्ट्स को मिला के तकरीबन साठ हज़ार रुपये कीमत हमारी होगी, जो हमारे जो है देखिए सभी तरह का जो है आपकी नीड है, डेटा स्टोरेज की नीड है, आपकी वीडियो एडिटिंग की नीड है, फुल एच डी में, फोर के में, तो आप करिए, आप जो है गेमिंग करिए, लेटेस्ट जितने भी गेम आ रहे हैं ट्रिपल ए साइज़ के वो सब करिए, बिल्कुल कोई लैग नहीं करने वाला, क्योंकि प्रोसेसर हमारा बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सपोर्ट करेगा और पूरा जो है हम इसका सोलह जी बी रैम लगाने के बाद उपयोग इसका कर पाएंगे। इसको पूरा जो है घुमा देंगे, इस प्रोसेसर को पूरा जो है इसका उपयोग हम ले लेंगे इस वाले जो कंपोनेंट्स हम लगाएंगे उससे। तो एक एक करके सभी पार्ट्स को देखेंगे, और इन सब पार्ट्स को अगर आप ख़रीदते हैं तो आप कहीं भी कोई सी भी पीसी की शॉप पे जाके आप इनको असेंबल करा सकते हैं। विंडो आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी और सॉफ्टवेयर जो भी आप चलाते हैं वो सब इंस्टॉल करने पड़ेंगे, और आपका जो है पीसी धड़ाके से स्टार्ट हो जाएगा। तो वीडियो में आप कंपोनेंट्स के बारे में जानते हैं, और कोई भी अगर आपको डाउट है, अगर कोई भी जो है मन में शंका है तो कमेंट बॉक्स हमेशा आपका खुला रहेगा, वो बाद में बात करेंगे। पहले एक करके सब कंपोनेंट्स को देख लेते हैं। देखिए, इंटेल का I five eleven generation, eleven generation में भी दो तीन प्रोसेसर आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो प्रोसेसर है हमारा वन वन फाइव डबल जीरो बहुत बढ़िया प्रोसेसर है, छः कोर बारह थ्रेड्स का है, एल जी ए बारह सौ सॉकेट पर चलता है। और ये जो है आपका इंटेल के पाँच सौ सीरीज वाले और चार सौ सीरीज वाले जो भी मदरबोर्ड हैं उनको सपोर्ट करेगा। हम जो है लेटेस्ट वाले पाँच सौ सीरीज वाले मदरबोर्ड को लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको कई तरह के बेनिफिट्स इस प्रोसेसर और मदरबोर्ड में दोनों में देखने को मिल जाएंगे। क्या-क्या मिलेंगे वो मैं आपको अभी मैं बताऊंगा वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, आजकल के जो भी गेम आ रहे हैं उन सब के लिए एक अच्छी स्पीड जो है आपको चाहिए होती है, और आप जो है उस स्पीड के लिए तमाम तरह की जो है जुगाड़े लगाते हैं। अच्छी जो है Graphic Card की तरफ ज़्यादा जाते हैं, तो Graphic Card में पैसा आप लगाइए, अच्छी बात है, बहुत ही ज़्यादा उससे परफॉर्मेंस भी आपको मिलती है, लेकिन पैसा आपका दोगुना तीगुना लग जाता है बहुत ज़्यादा। अगर उसी पैसे को अगर आप रैम पे लगाते हैं, थोड़ा M dot two N V M E एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के लगाते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्पीड पे, तो जो उसी रेंज में आपके प्रोसेसर हैं उनका जो है भरपूर जो है उपयोग करके जो भी आपका वर्क है उसको ले सकते हैं। तो देखिए, आपका जो है ज़्यादातर यूज़ जो है आपका गेमिंग पे होता है, एडिटिंग पे होता है, इसके अलावा आप स्ट्रीमिंग भी करते होंगे, लेकिन जो है ऐसा कोई आपका इतना बड़ा कोई सर्वर नहीं है कि आप पूरा सर्वर चला रहे हैं कि आपके सिस्टम पे ही पूरा सर्वर लगे हुए हैं जो आप चार पाँच लाख रुपए का कोई पीसी बिल्ड करेंगे। तो ऐसी अगर कोई रिक्वायरमेंट है स्पेशल तब तो बात कुछ और ही रहती है। लेकिन जो मैं देखता हूँ कि बड़े बड़े पीसी एक लाख दो दो लाख रुपए के भी बिल्ड होते हैं, उन पे भी जो है वर्क वही होता है जो मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं, चाहे आपका फोर के में है या आपकी फुल एच डी में है या फिर गेमिंग है, तो इस तरह के ही वर्क आपके हो रहे हैं। तो अगर आपके पास है ज़्यादा बजट तब तो आप Graphic Card में लगा सकते हैं। तो मैं नहीं कह रहा कि Graphic Card में परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा, उससे आपको जो है बहुत ही बढ़िया जो है परफॉर्मेंस मिलेगा। लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके पास जो है बजट पचास से साठ हज़ार के आसपास है और जो है वो बहुत ही अच्छा जो है परफॉर्मेंस चाह रहे हैं। तो अब आज की डेट में अगर आप देखोगे तो ये वाला प्रोसेसर जो है उनके उम्मीदों पे खरा उतरेगा। और अगर आप राइजन के इस सीरीज़ में आप देखते हो प्रोसेसर, तो आपको राइजन का छप्पन सौ जी मिल जाएगा, जो आपका पाँच हज़ार रुपये लगभग तकरीबन ज़्यादा होगा, छब्बीस हज़ार के आसपास है। तो वो उसको भी आप पेयर कर सकते हो, मदरबोर्ड थोड़ा चेंज होगा, बाकी पार्ट्स आप सेम ही लगा सकते हो, लेकिन उसमें और इसमें जो है ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा और प्राइस जो है उसका थोड़ा ज़्यादा ही है। अगर आप छप्पन सौ जी लगा रहे हैं तो उससे बढ़िया अगर आप उसमें सत्तावन सौ जी लगा लेंगे तो आपको जो है परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर और ज़्यादा मिल जाएगी। तो, तो फ़िलहाल अभी बात कर रहे हैं Intel core i five eleven generation के model one one five double zero के छः कोर बारह थ्रेड्स एल जी बारह सौ सॉकेट पर चलेगा। पैंसठ वाट का पावर कंजम्पशन इसका रहेगा, तीन साल की इसमें वारंटी रहेगी। पी सी आई जो आपके स्लॉट है फोर पॉइंट ज़ीरो आपको सपोर्ट करेगा, यानी कि जनरेशन फोर पॉइंट ज़ीरो के जो भी Graphic Card हैं तो वो जो है ये सपोर्ट कर जाएगा। तो मेन एक प्लस पॉइंट आपका ये रहेगा, लेटेस्ट वाले Graphic Card आप जो है इसके साथ पेयर कर सकते हो। प्रोसेसर अपने आप में जो है बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है। आप अगर कहीं भी ज़्यादा कोई हैवी गेमिंग में अगर कहीं भी आपका लैग कर रहा है, अगर आप फंस भी जा रहे हो कहीं ना कहीं पे, तो आपके पास एक ऑप्शन खुला हुआ है कि आप इसके साथ Graphic Card पेयर कर सकते हो। Graphic Card पेयर कर सकते हो, फोर पॉइंट ज़ीरो वाला Graphic Card इसमें लगा सकते हो। तो आपका जो है कुछ नहीं, खाली Graphic Card ही लगना है और परफॉर्मेंस आपको समझौता नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए इंटेल की वेबसाइट पे, जैसे कि मैं हमेशा कोई भी प्रोसेसर अगर दिखाता हूँ तो उसको जो है ऑफिशियली भी एक बार आपको ज़रूर बताता हूँ। चौदह एन एम की टेक्नोलॉजी है इसमें, सात एन एम की जो है राइजन अधिकतर यूज करता है, क्योंकि उनके पास जो है इस टेक्नोलॉजी को जो है वो वहाँ तक पहुँच चुके हैं और अभी जो है इंटेल जो है चौदह एन एम पे ही बना रहा है। क्वार्टर वन दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च हुआ। प्राइस आपका एक सौ बानवे डॉलर से दो सौ दो डॉलर के आसपास, छः कोर बारह थ्रेड्स की है। इसमें छः कोर हैं, बारह थ्रेड्स हैं और मैक्सिमम जो है टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है आप six four point six zero gigahertz तक इसको बूस्ट करा सकते हैं। बेस क्लॉक इसकी two point seven zero gigahertz तक की ही है। बारह एम बी का जो स्मार्ट कैश मेमोरी है तेज़ वाली, वो मिल जाती है हमको। पैंसठ वाट का पावर कंजप्शन है, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक रैम लगा सकते हो, डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एक प्लस पॉइंट है कि बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सपोर्ट कर रहा है, वो भी इंटेल में, तो इंटेल के प्रोसेसर जो है बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक को सपोर्ट कर रहा है। और लेटेस्ट आपको ग्राफिक मिलेगा आपको, जो कि साढ़े सात सौ मॉडल है इनका, और इसकी बेस्ट फ्रिक्वेंसी जो है ग्राफिक की साढ़े तीन सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की ही है। और अगर आप जो है one point three zero gigahertz तक जो है इसका ग्राफिक मैक्सिमम डायनामिक फ्रिक्वेंसी है। ये सब जो है फ्रिक्वेंसियाँ तब ज़रूरी हैं जब जो आपका जो है कोई गेम चल रहा होता है, तो उस समय जो है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये वर्क करती हैं। और ग्राफिक वीडियो मैक्सिमम मेमोरी जो है चौंसठ जी बी तक जो है, यहाँ पे देखो, the maximum amount of memory accessible to the processor graphics. Processor graphic operates on the same physical memory as the CPU, subject to OS driver and other system limitations. कहने का मतलब ये है कि अगर एक सौ अट्ठाईस जी बी ये सपोर्ट कर रहा है प्रोसेसर, तो आधा जो है आपका ग्राफिक भी इसमें जो है सपोर्ट कर जाएगा कि मेमोरी जो है आधी आधी ये बांट सकते हैं, आधा प्रोसेसर और आधा ग्राफिक जो है आपका मेमोरी को बांट सकता है। तो यानी कि अगर सोलह जी बी की रैम अगर इसमें लगा रहे हो तो आठ जी बी जो है प्रोसेसर यूज़ कर सकता है, आठ जी बी आपका ग्राफिक भी यूज़ कर सकता है। और इसमें फोर के सपोर्ट की बात करी गई है, सिक्सटी गीगा सिक्सटी हर्ट्ज की स्पीड पे जो है आप जो है इस पर फोर के की वीडियो चला सकते हैं और साथ ही साथ जो है इस पर एडिट भी कर सकते हैं। और एच डी एम आई का रिजोल्यूशन भी यहाँ पे दिया गया है, डायरेक्ट सेट का सपोर्ट है ट्वेल्व पॉइंट वन का। और यहाँ पे पी सी आई देखिए फोर पॉइंट ज़ीरो तक का इसमें Graphic Card आप लगा सकते हो। तो ये मेन चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पे बता दी गई हैं। बात करेंगे मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड जो है अधिकतर इंटेल के प्रोसेसर के साथ में मैं आपको अधिकतर यही वाला ज़्यादातर दिखाता रहता हूँ। आप चाहे कोई सा भी ब्रांड का आप लगा सकते हो, वो कोई इशू नहीं है। 500 सीरीज़ का आप लगाना, मैं ये इसलिए दिखाता हूँ कि ये सस्ता मिल जाता है। तो ये पचपन सौ निन्यानवे रुपये में आपका इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर सपोर्ट कर रहा है। साथ ही साथ जो है आपका ये बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम भी सपोर्ट कर रहा है और पीसीआई के 4.0 का स्लॉट भी आपको मिल रहा है, जिसमें आप जो है आप Graphic Card 4.0 जनरेशन के लगा सकते हैं। एम डॉट टू का भी सपोर्ट मिल रहा है जनरेशन थ्री तक की, और यूएसबी के भी पोर्ट्स आपको 3.2 जनरेशन के मिल रहे हैं। तो तमाम तरह की जो है इसमें सुविधाएँ आपको कम बजट में देखने को मिल जाती हैं। थोड़ा अगर और ज़्यादा अपग्रेडेड वाले लगाते हैं तो और ज़्यादा आपको सुविधाएँ मिल जाएंगी। फ़िलहाल ये कम बजट में जो है बहुत ही अच्छा जो है एक Graphic Card है। तीन साल की इस पर भी आपको वारंटी मिल जाती है। टेन जनरेशन, इलेवन जनरेशन तभी तर, दोनों तरह के प्रोसेसर ये सपोर्ट कर जाएगा। तो ये जो है कुछ बेसिक इसमें बात है। रैम इस वाली पीसी में जो है आपको सही रहेगी। दो रैम स्टिक की लगाना आप आठ आठ जी बी की बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की, यानी कि सोलह जी बी की रैम जो है बहुत बढ़िया रहेगी। सोलह जी बी की बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की दो स्टिक आठ जी बी की यहाँ पे लग जाएंगी। रेट अभी बढ़ चुके हैं रैम के। और एक M dot two N V M E लगाएंगे और ये जो है हमारी पाँच सौ जी बी की रहेगी। पैंतीस सौ एम बी पर सेकेंड की रीड इसकी स्पीड होगी। तो बहुत ही बढ़िया जो है इसकी स्पीड आपको मिल जाएगी, जो बहुत ही ज़्यादा सिस्टम को स्मूथली रन कराने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित साबित होगी। रैम भी हमारी सोलह जी बी की है और यहाँ पे आपको पैंतीस सौ मेगाबाइट पर सेकेंड जो है आपको रीड और राइट स्पीड आपको मिल जाती है। तो ये जो है काफ़ी बेहतर जो है आपको स्पीड के साथ जो है आपके सिस्टम को स्मूथली रन कराने में बहुत ही बढ़िया जो है सपोर्ट करने वाली है। पाँच सौ जी बी आपका स्टोरेज सफिशियंट रहने वाला है। वन टी बी की हार्ड ड्राइव आपके डेटा स्टोरेज के लिए काफ़ी रहेगी। बहत्तर सौ आर पी एम पे जो है ये मैक्सिमम रन करेगी हार्ड ड्राइव। तीन हज़ार रुपये इसका, इकतीस सौ रुपये आज का एम आर पी है। दो साल पे इस पर आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। सभी को पावर देने के लिए एक छः हज़ार छः सौ वाट की एक पावर सप्लाई है। तेईस सौ छत्तीस रुपये इसका एम आर पी है। इस पर भी दो साल की वारंटी आपको मिलेगी। एक कैबिनेट है आर जी बी, सभी पार्ट्स को एक अच्छी तरह से व्यवस्थित करने के लिए, साथ ही साथ एक अच्छा लुक लाने के लिए जो है एक आपको कैबिनेट की आवश्यकता पड़ेगी। चार फ़ैन इसमें आपको लगे लगाए मिलेंगे, तीन सामने एक बैक साइड पे, और काफ़ी बढ़िया जो है कैबिनेट है ये देखने में लग रही है। तो इसमें पोर्ट्स जो है आपको जो देखने को मिलेंगे वो सब जो है इसके सिर के ऊपर होंगे, यानी कि जो कैबिनेट है यहाँ पे फ्रंट के, उसके ऊपर आपको जो है यूएसबी वाले पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो है ये देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो है दो कलर में है, एक वाइट में है और एक ब्लैक में है। तो इनको भी आप देख सकते हो। अड़तीस सौ पचास रुपये इसका एम आर पी आज के रेट में दिखा रहे हैं। एक मदर मदरबोर्ड सबकी बात हो गई। तो यहाँ पे जो है हाँ एक Monitor है, एसर कंपनी का है, साढ़े तेईस इंच यानी चौबीस इंच माना जाता है, तेईस दशमलव आठ इंच का जो है साइज है, इसको चौबीस इंच में ही गिना जाता है। आईपीएस जो है इसकी डिस्प्ले है, आईपीएस पैनल है। आईपीएस पैनल लेने का फ़ायदा ये है कि आईपीएस पैनल जो है बहुत बढ़िया पैनल होते हैं, जो आपको 360 डिग्री पे मतलब चारों ओर से कहीं भी देखोगे आप जो है बिल्कुल देख पाओगे, आपको धुंधला कहीं से भी नज़र नहीं आने वाला है। तो आईपीएस पैनल हमेशा देख के लें, आईपीएस पैनल को ही लें। फुल एचडी में इसमें आपको सपोर्ट मिलेगा, फुल एचडी आईपीएस पैनल। और इसमें जो है दो एचडीएमआई के आपको पोर्ट मिलेंगे, एक वीजीए का आपको पोर्ट एक देखने को मिल जाएगा। तो इसका बजट जो है बारह हज़ार आठ सौ निन्यानवे इस वाले सिस्टम पे रखा गया है जो आज पीसी बना रहे हैं। कोई सा भी ब्रांड आप ले सकते हैं, तो इतना जो है पैसा बहुत तेरा रहता है। सीपीयू की बात करें तो हमारा सीपीयू जो है तकरीबन अड़तालीस हज़ार के आसपास जो है हमारा बन के तैयार हो रहा है। बाकी बारह तेरह हज़ार रुपये हम Monitor में लगा रहे हैं, इसलिए साठ हज़ार रुपये के आसपास हमारा बजट जा रहा है। खाली सीपीयू बनाना चाह रहे हो, अगर आप, आपके पास Monitor है तो उसको बना सकते हो, वो भी आपका बहुत कम पैसे में अड़तालीस हज़ार के आसपास बन रहा है और बहुत ही जो है एक बढ़िया सीपीयू आपका तैयार हो रहा है। तो यहाँ पे जो है सभी पार्ट्स की अगर तकरीबन कीमत देखी जाए, एक आई फाइव का one one five double zero model इक्कीस हज़ार चार सौ, एक चौबीस इंच का Monitor बारह हज़ार आठ सौ निन्यानवे और एक वन टी बी की हार्ड ड्राइव तीन इकतीस सौ रुपये के आसपास है, अड़तीस सौ पचास रुपये की एक आर जी बी कैबिनेट है, एक छः सौ वाट तक की पावर सप्लाई है, पाँच सौ वाट भी आराम से चलेगा, साढ़े चार सौ वाट भी आपका चल जाएगा, लेकिन छः सौ वाट जो है सही रहेगा, तेईस सौ छत्तीस रुपये का है। सोलह जी बी की रैम है, यानी कि आठ आठ जी बी की दो स्टिकें लगा रहे हैं, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की, तकरीबन बत्तीस सौ रुपये का एम आर पी, यानी कि दो आपको बैठेंगी लगभग चौंसठ सौ रुपये की। और डब्ल्यू डी की आपकी एक पाँच सौ जी बी की एस एस डी है एम डॉट टू, जो इक्यावन सौ तेरह रुपये की है, पाँच हज़ार से ऊपर का ये है। और छप्पन सौ रुपये का एक मदरबोर्ड है, सभी कीमत साठ हज़ार छः सौ छिहत्तर रुपये है। देखिए इन सभी पार्ट्स पे आपको जो है छूट देखने को मिल सकती है, और अगर आप ऑफलाइन भी अगर एक बार ट्राई कर लेते हैं तो ऑफलाइन ट्राई करने का मतलब मेरा ये है, ये प्रोसेसर जो इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये में आपको देखने को मिल रहा है, यही आपको सोलह हज़ार के आसपास देखने को मिल सकता है। अगर आप एक बार दिल्ली के आसपास कभी अगर आपको जाना हो रहा है तो वहाँ एक बार ट्राई करते हैं तो यही सोलह हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। Monitor भी आपको दस हज़ार के लमसम कम में ही आपको मिल जाएगा। वन टी बी की हार्ड ड्राइव लगभग दो सौ रुपये तक ये महंगी है, दो सौ तीन सौ। अभी छब्बीस सौ रुपये ही, साढ़े छब्बीस सौ रुपये में ऑनलाइन ही बिक रही थी अमेज़ोन पे। कई एक मेरे वीडियो अभी बने हुए हैं लेटेस्ट वाले, उनको आप देखना, उनमें साढ़े छब्बीस सौ रुपये में भी ये बिकी है। कैबिनेट की तो देखो कुछ बात नहीं है, कभी जो है किसी को कोई मॉडल पसंद है, कुछ कोई मॉडल पसंद है, तो वो तो एक बजट है, साढ़े अड़तीस सौ रुपये इसमें रखा गया। और पावर सप्लाई भी आपको इसी ब्रांड के लगा सकते हो, तेईस सौ, चौबीस सौ या ढाई हज़ार तक की कोई सी भी आपको मिल जाएगी, बहुत अच्छी पावर सप्लाई। रैम की भी अभी प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं धीरे धीरे। रैम जो है अभी जो अट्ठाईस सौ रुपये तक में बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की मिल रही थी, वो अब बत्तीस सौ तक में पहुंच चुकी है। तो यहाँ पे दो स्टिकें हैं लगने वाली, और एम डॉट टू का तो इसका सही है, मदरबोर्ड भी सही है। तो अगर देखा जाए तो आपका चार पाँच हज़ार रुपये आपका बच सकता है अगर प्रोसेसर और Monitor को अगर आप देख लोगे कहीं से तो। फ़िलहाल इन पेयर्स के साथ में आपका जो है बहुत अच्छा जो है आपका pc build हो रहा है, जो बहुत ही ज़्यादा स्मूथली चलेगा, बहुत ही ज़्यादा आपको जो है परफॉर्मेंस निकाल के देगा, और जो भी आज तक के लेटेस्ट गेम है वो सब आपके रन करा देगा। इसके ग्राफिक जो है इतना कैपेबल है कि आपके जो है इतना पैसा जो है जब भी आप डालेंगे तो आपका जो है ज़ाया नहीं जाने वाला है, बहुत ही अच्छा जो आपको परफॉर्मेंस मिल जाएगा। और इसमें जो है संभावना ये भी है कि आप Graphic Card लगा सकते हो 4.0 जनरेशन के जो भी हैं, 3.0 के भी चलेंगे, 4.0 के भी चलेंगे। तो इसमें अगर Graphic Card पेयर कर लेते हो तो वो आपका जो है और भी ज़्यादा सुपर पे डुपर आपका परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगा। जो आप अगर राइजन के साथ जो है प्रोसेसर के साथ किसी के लगाते हो Graphic Card, तो उससे जो है उम्दा ही आपका परफॉर्मेंस मिलेगा। तो ये जो है देखिए आपको प्रोसेसर जो है आई फाइव का इलेवन जनरेशन जो प्रोसेसर था, ये टक्कर पे आया था आपका, इसके टक्कर पे राइजन ने उतारा था राइजन का छप्पन सौ जी।
तो ये देखिए आप, राइजन जो है अधिकतर इतना सेल होता है काफ़ी ज़्यादा। अब उसको जो है जब राइजन के प्रोसेसर को छप्पन सौ जी को उतारा गया था तो वो भी ऐसी लमसम बिका करता था, लेकिन आज जो है वो छब्बीस हज़ार के आसपास है, इससे काफ़ी ज़्यादा महंगा है। और परफॉर्मेंस दोनों की कोई ज़्यादा अंतर आपको विशेष देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन प्राइस में आपको पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस आपको दोनों के बीच में देखने को मिल जाएगा। तो बढ़िया एक पीसी है आपका, ये बिल्ड हो रहा है। अगर देखिए Monitor को अगर हम निकाल देते हैं यहाँ से, इसको देखिए डिलीट मार दो, तो अब अब देखना कितने का बन रहा है हमारा। तो खाली सीपीयू सीपीयू आपका देखिए यहाँ पे आ चुका है सैंतालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये का ये आपका बिल मिल रहा है। और यही कंपोनेंट अगर आप देखो, मैं बताऊँ आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन को अगर आप यहाँ से डिलीट मार देते हो और इसकी जगह अगर आप ले लेते हो आई थ्री का one zero one zero five model भी, इसको कार्ड में देखिए मूव करा देता हूँ मैं, तो ये देखिए यहाँ पे आ गया। तो यही सब सेम पार्ट्स रहेंगे, मदरबोर्ड भी सेम रहेगा, बस प्रोसेसर चेंज हो जाएगा। तो यही आपका अड़तीस हज़ार छिहत्तर रुपये में आपका बन जाएगा। सुपर परफॉर्मेंस आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगी। जो भी आपके गेम है, जी टी ए फाइव है, इसी की ज़्यादा डिमांड आती है, तो ये जो है आपका आराम से चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बिल्कुल आप नॉर्मल सेटिंग्स पे चलाओ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये जो है आपका इसके साथ भी वर्क कर जाएगा सेम पार्ट्स के साथ में, बस खाली आपको यहाँ पे हमने क्या चेंज किया, बस खाली हमने जो है यहाँ पे प्रोसेसर चेंज कर दिया। ये चार कोर आठ थ्रेड्स का है, वो छः कोर बारह थ्रेड्स का था। इसमें आपका थ्री पॉइंट ज़ीरो जनरेशन तक की Graphic Card सपोर्ट करेंगे। जब भी आप Graphic Card पेयर करोगे, वैसे ज़रूरत नहीं है Graphic Card लगाने की, क्योंकि ये ग्राफिक इसमें है। अगर कुछ आपका दिमाग कह रहा है, ज़्यादा ही कुछ तरक्की कर रहा है दिमाग आपका, तो उसको भी लगा सकते हो। तो इसके साथ भी जो है आप पेयर आपका बन सकता है। तो चलते चलते लास्ट में एक मिनट में मैंने आपको एकदम जो है आपका मूड जो है थोड़ा चेंज भी हो गया होगा फटाफट, क्योंकि प्रोसेसर भी मैंने चेंज किया, Monitor भी हटाया, तो थोड़ा दिमाग जो है चकराया होगा। फ़िलहाल जो है आज का वीडियो था आई फाइव इलेवन जनरेशन के ऊपर, और लास्ट में मैंने जो है चलते चलते एक आपको pair I three ten generation के ऊपर भी दिखा दिया। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और बहुत से भाइयों के कमेंट्स हैं pc build को लेकर, उनके भी धीरे धीरे देखो बनाने का प्रयास कर रहा हूँ। एक भाई हैं काफ़ी दिनों से कह रहे हैं बीस हज़ार रुपये में जी टी ए फाइव का एक pc build करा दो। तो भाई आप निराश ना हो, देख रहा हूँ मैं आपका भी पीसी बीस हज़ार तक में जी टी ए फाइव कैसे चलाया जाए, लेकिन अभी तक जो है ऐसा संभव नहीं हो पा रहा है। दो चार हज़ार रुपये ज़्यादा ही चला जाता है, पच्चीस के आसपास चला जाता है बजट, इसीलिए जो आपका पीसी नहीं बिल्ड हो पा रहा है। देख रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, जल्दी आपको वीडियो आपका मिल जाएगा। क्योंकि मैं ओल्ड जो यूज्ड पार्ट हैं उनको जो है अधिकतर इग्नोर ही करता हूँ, वरना कब का आपको पास आपका वीडियो आ जाता। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी वीडियो अगर आपको अपना पीसी असेंबल कराना है तो कमेंट कर सकते हो, बजट उसमें डाल सकते हो, कोई पार्ट्स के साथ में कंपेयर कराना है तब भी डाल सकते हो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक रिलेटेड अगर कोई दिक्कत है तो आप बता सकते हो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।